Rajasthan Patwar के एग्जाम जल्दी स्टार्ट होने वाले हैं और मुझे पूरा विश्वास है कि आपकी तैयारी भी अच्छी चल रही होगी। उसी तैयारी को और स्पीड देने के लिए ये मॉडल पेपर आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेंगे। तो आज के पेपर में भी हम 11 क्वेश्चंस के साथ साथ कुछ नए कॉन्सेप्ट सीखेंगे। तो स्टार्ट करते हैं आज का पेपर। तो फर्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन में एरर फाइंड आउट करना है, तो देखते हैं sentence, there should be no misunderstanding between Ramesh and she. अब बिटवीन यहाँ पे क्या है, एक प्रीपोजिशन है। तो हम यहाँ पे एक रूल देखेंगे कि अगर कोई भी प्रीपोजिशन आ जाए उसके बाद अगर कोई प्रोनाउन मतलब सर्वनाम अगर हम यूज करेंगे तो उसकी ऑब्जेक्ट फॉर्म आती है। 99% केसेस में क्या होता है, प्रीपोजिशन के बाद कोई भी प्रोनाउन की ऑब्जेक्ट फॉर्म हम यूज करते हैं। अब क्या होती है सब्जेक्ट फॉर्म और क्या होती है ऑब्जेक्ट फॉर्म, वो समझते हैं। तो सबसे पहले तो इसका आंसर देखते हैं कि सी की ऑब्जेक्ट फॉर्म क्या होती है, हर होती है। तो कौन से पार्ट में एरर हुआ, थर्ड पार्ट में एरर हुआ। अब देखते हैं प्रोनाउन की सब्जेक्ट फॉर्म क्या होती है और ऑब्जेक्ट फॉर्म क्या होती है। जैसे प्रोनाउन की अगर बात करें, सर्वनाम, सर्वनाम कौन कौन से होते हैं, जैसे he, she, it, I, you, we और दे। ये सभी क्या हो गए, प्रोनाउन हो गए। अब ये प्रोनाउन की सब्जेक्ट फॉर्म है। अगर प्रोनाउन मतलब सर्वनाम एज ए कर्ता आएगा, एज ए सब्जेक्ट आएगा, तो हम क्या यूज करेंगे, ये फॉर्म यूज करेंगे। और अगर इनको एज ए ऑब्जेक्ट लिखना हो तो ही का लिख देते हैं हम क्या, हिम, सी का हर, इट इट ही रहता है, आई का क्या हो जाता है मी, यू का यू ही रहता है और यू और वी को क्या लिख देते हैं, अस, दे का देम। तो अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। इसमें भी एरर फाइंड आउट करना है। जैसे the department of modern Indian languages is running a course in comparative literature for the last fifteen years. तो यहाँ पे हम रूल देखेंगे क्या कि फोर के बाद अगर कोई टाइम दिया हुआ हो, फोर और सिंस के बाद अगर कोई टाइम आ जाए तो सेंटेंस कौन से टेंस में रहता है, परफेक्ट कंटिन्यूअस में रहता है। तो यहाँ पे कंटिन्यूअस टेंस नहीं आएगा, क्या आएगा, परफेक्ट कंटिन्यूअस। और परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में हम हैज बीन, have been और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी यूज करते हैं। तो यहाँ पे क्या आएगा, हैज बीन। तो कौन से पार्ट में एरर हुआ, is running a course. Sentence का मतलब क्या निकलेगा कि मॉडर्न इंडियन लैंग्वेजेस का डिपार्टमेंट पिछले पंद्रह सालों से कंपेरेटिव लिटरेचर का कोर्स चला रहा है। कब से चला रहा है, पिछले पंद्रह सालों से। अब क्वेश्चन नंबर थ्री की बात करें तो यहाँ पे क्या आएगा वो देखते हैं। जैसे his professional ability proves that he is cut blank for this job. तो यहाँ पे हम एक नया वर्ड सीखेंगे क्या, कट आउट। अगर कट आउट एक साथ लिखा हुआ है तो उसका क्या मतलब निकलता है, सूटेबल।
सुटेबल मतलब योग्य, किसी चीज़ के लिए अगर कोई योग्य है तो उसके लिए हम कट आउट का यूज करते हैं। तो सेंटेंस का क्या सेंस निकलेगा, उसकी प्रोफेशनल एबिलिटी ये प्रूव करती है कि वो इस जॉब के लिए सुटेबल है। तो कट आउट का क्या मतलब होता है, सुटेबल होना। तो यहाँ से सेंस के साथ हम फिल कर सकते हैं कि यहाँ पे क्या आएगा, आउट आएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, जैसे he has come out with blank unique proposal for his friends. अब यहाँ पे एक आर्टिकल से रिलेटेड क्वेश्चन दिया गया है। अब यहाँ पे कौन सा आर्टिकल आना चाहिए, तो हम आर्टिकल के चैप्टर में पढ़ते हैं कि कॉन्सोनेंट साउंड के साथ हम ए का यूज करते हैं और वाउल साउंड के साथ हम एन का यूज करते हैं। तो वैसे तो यू क्या है यहाँ पे वाउल है, लेकिन इसका साउंड क्या निकलता है, यूनिक। तो इसका साउंड यूनिक निकल रहा है। और यहाँ पे ये क्या चीज़ है, ये व्यंजन है ना कि स्वर। तो इसके साथ हम किसका यूज करेंगे, ए का यूज करेंगे। तो यहाँ पे क्या आएगा, ए आएगा। अब क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में इंटरफेयर का सिनोनिम बताना है। तो हम इंटरफेयर का यूज अपनी लैंग्वेज में भी करते हैं, जैसे कि मेरे इंटरनल मैटर्स में तुम इंटरफेयर मत करो। इंटरफेयर मतलब टांग अड़ाना या दखल अंदाजी करना। तो यहाँ पे हम देखेंगे कि इंटरफेयर का सिनोनिम क्या होता है, मेडल। मेडल का मतलब भी क्या होता है, दखल देना या टांग अड़ाना। तो यहाँ से इंटरफेयर का सिनोनिम क्या होगा, मेडल। सिक्स क्वेश्चन में रैपिड का एंटोनम बताना है। तो रैपिड का मतलब हम ध्यान रखेंगे कि क्या होता है, फास्ट। तो इसका एंटोनम की बात करें तो क्या हो जाएगा, स्लो। रैपिड मतलब फास्ट, स्लो मतलब धीमा, फास्ट मतलब तेज। क्वेश्चन नंबर सेवन में एन एप्पल ऑफ डिस्कोर्ड, इसी डीएम का मतलब बताना है। तो an apple of discord, discord का मतलब होता है विवाद। तो अगर इसका डायरेक्ट मीनिंग देखें तो क्या निकल रहा है, विवाद का एप्पल। जैसे एक स्टोरी इमेजिन करते हैं कि कोई दो बच्चे हैं लेकिन एप्पल एक ही है, तो वो एक एप्पल क्या उनके झगड़े की जड़ है, उनके विवाद की जड़ क्या है, एक एप्पल है। तो यहाँ से हम याद रखेंगे कि एन एप्पल ऑफ डिस्कोर्ड का मतलब क्या होगा, द कॉज ऑफ कंटेंशन, झगड़े का कारण। कंटेंशन क्या होता है, मन मुटाव या झगड़ा। क्वेश्चन नंबर एट में ऑन द कार्ड्स, इस ईडियम का मतलब बताना है क्या होता है। एग्जाम में ईडियम डायरेक्ट भी आ सकता है और सेंटेंस के साथ भी आ सकता है। तो यहाँ पे एक सेंटेंस के साथ ईडियम दिया गया, जैसे his promotion is on the cards. तो ऑन द कार्ड्स का मतलब होता है सर्टेन, सर्टेन मतलब निश्चित। तो आंसर क्या होगा, सर्टेन। अब याद कैसे रखेंगे, जैसे सेंटेंस का मतलब क्या निकला, उसका प्रमोशन निश्चित है, ऑन द कार्ड्स. जैसे अगर किसी की शादी के कार्ड छप जाए तो शादी होना निश्चित हो जाता है, कार्ड छपने के बाद निश्चित होना। तो यहाँ से हम याद रख सकते हैं क्या, ऑन द कार्ड्स का मतलब सर्टेन या निश्चित। अब पैसेज सोल्व करते हैं, जैसे some languages are used by a few people, कुछ लैंग्वेजेस कुछ लोगों के द्वारा यूज की जाती है। Others such as Mandarin Chinese and English are spoken by millions. तो दूसरी लैंग्वेज जैसे मैंड्रिन चाइनीज और English बहुत लाखों के द्वारा बोली जाती है। यहाँ से हम ध्यान रखेंगे एक मिलियन मतलब दस लाख, और एक बिलियन की अगर बात करें तो सौ करोड़।
तो यहाँ से क्या मतलब निकला, चाइनीज लैंग्वेज मैंड्रीन और English कई लाखों के द्वारा बोली जाती है। Many people speak two or more languages, कई सारे लोग दो और दो से अधिक लैंग्वेजेस बोलते हैं। They may use one language at home with family and friends and another at work और स्कूल। वो एक लैंग्वेज फैमिली और फ्रेंड्स के साथ घर पर बोलते हैं और एक लैंग्वेज काम पर और स्कूल में बोलते हैं। Regional variations of languages are known as dialects. तो रीजनल लैंग्वेज मतलब स्थानीय रूप किसी लैंग्वेज का, उसको हम डायलेक्ट्स बोलते हैं। डायलेक्ट्स मतलब उपभाषा, उस स्थान विशेष की भाषा। The Anglo Saxons who conquered Britain at the end of Roman Empire, Anglo Saxons जिन्होंने ब्रिटेन को जीता था रोमन एम्पायर के बाद, कॉन्कर मतलब जीतना। स्पोक ए जर्मेनिक लैंग्वेज, वो एक जर्मेनिक लैंग्वेज बोलते थे। विच लेटर बिकेम English, जो बाद में English बन गई। Other Germanic languages include Danish, Dutch, German and Swedish. English also contains French derived words. English language के अंदर कुछ फ्रेंच लैंग्वेज से भी बने वर्ड्स होते हैं। After it was ruled by French speaking kings, और वो क्यों होते हैं कि ब्रिटेन पर कुछ दिनों के लिए फ्रेंच बोलने वाले राजाओं ने भी शासन किया था। तो ये पैसेज हो गया। पैसेज के क्वेश्चंस देखते हैं, जैसे Mandarin Chinese is spoken by blank. तो पैसेज के अंदर क्या आया था कि मैंड्रिन चाइनीज और English कई सारे लोगों के द्वारा बोली जाती है, तो यहाँ पे क्या आएगा, मैनी। अब बात करते हैं टेंथ क्वेश्चन की। Regional variations of a language is called. Regional variation होता है जो स्थानीय रूप होता है भाषा का, उसको हम क्या बोलते हैं? तो पैसेज में क्या आया था, डायलेक्ट्स बोलते हैं। डायलेक्ट्स बोलते हैं मतलब उपभाषा। अब इलेवंथ क्वेश्चन की अगर बात करें तो blank is part of a Germanic language. Germanic language का पार्ट क्या है? तो जर्मेनिक लैंग्वेज का एक पार्ट क्या है, English. English भी जर्मेनिक लैंग्वेज का एक पार्ट ही है। तो आज के ग्यारह क्वेश्चन के साथ साथ हमने कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट सीखे, तो I hope आपको समझ में आया होगा। अगर आपको कोई क्वेश्चन पूछना है, कोई सजेशन देना है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, thank you.